नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खबर। फटाफट अंदाज में जानते हैं आज की 25 बड़ी खबरें। कर्नाटक दौरे पर पहुंचे पीएम मोदी, विभिन्न परियोजनाओं का किया शिलान्यास। जोशीमठ के राहत कार्यों की सीएम ने की समीक्षा, अधिकारियों को दिए निर्देश। शिवराज सिंह चौहान कर रहे एक के बाद एक बैठक, विधायकों से ले रहे हैं जिले की रिपोर्ट। स्वाति मालीवाल को 15 मीटर तक कार से घसीटा गया, आरोपी को किया गया गिरफ्तार। सरकार के साथ पहलवानों की बैठक खत्म, बजरंग पुनिया बोले हम संतुष्ट हैं। hindustan में एक भी लड़की पैदा नहीं होनी चाहिए, अगर हम भी सुरक्षित नहीं है तो कौन, विनेश फोगाट का बड़ा बयान। शंकर मिश्रा पर एयर इंडिया ने लगाया 4 महीने का बैन, फ्लाइट में महिला पर यूरिन करने का है आरोप। दिल्ली में एक बार फिर आम आदमी पार्टी और उपराज्यपाल में दरार, विधानसभा के बाहर गांधी प्रतिमा के पास उपराज्यपाल के खिलाफ आप विधायकों का धरना। राजस्थान में एसपी दिव्या मित्तल निलंबित, रिश्वत के आरोप में कल हुई थी गिरफ्तार। हमारी लड़ाई गैर राजनीतिक, बजरंग पुनिया ने कहा हम इसे खुद लड़ सकते हैं। रामचरितमानस पर दिए गए बयान पर विरोध जारी, केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने पटना में शुरू किया मौन व्रत। शिमला समेत कई इलाकों में बर्फबारी का अलर्ट, मैदानी इलाकों में बढ़ सकती है ठंड। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दिया बयान, कहा मेरी कोई व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा नहीं है, सिर्फ विपक्ष को एकजुट करना चाहता हूं। 2 संदिग्ध आतंकवादी हुए अरेस्ट, दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने किया गिरफ्तार। कोटा में हुआ बड़ा हादसा, केरोसिन ऑयल डालकर छात्रा ने खुद को लगाई आग, गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती। छात्रों की खुदकुशी पर एक्शन में राजस्थान सरकार, कोचिंग छोड़ने पर 10 दिन में लौटानी होगी फीस। अंतिम पड़ाव की ओर rahul gandhi की भारत जोड़ो यात्रा, आज जम्मू कश्मीर में प्रवेश करेगी यात्रा। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री उमर अब्दुल्ला ने की अपील, कठुआ कांड के आरोपी का समर्थन करने वाले नेता को भारत जोड़ो यात्रा में शामिल न करने की उठाई मांग। श्रीलंका पहुंचेंगे विदेश मंत्री एस जयशंकर, करेंगे 2 दिन का दौरा। त्रिपुरा में congress की रैली पर हमला, अजय कुमार हुए घायल।
अफगानिस्तान में ठंड का कहर, भीषण सर्दी से 70 लोगों की मौत। महाराष्ट्र के पालघर में एक्सरसाइज के दौरान हुई मौत, जिम में वर्कआउट कर रहे बुजुर्ग ने तोड़ा दम। आज होगी अनंत अंबानी राधिका मर्चेंट की सगाई, सगाई का जश्न मेहंदी की रस्म के साथ हुआ शुरू। राखी सावंत पर जमकर भड़की शर्लिन चोपड़ा, पुलिस ने राखी सावंत को हिरासत में लिया। मनी लॉन्ड्रिंग केस में नोरा ने दर्ज करवाया बयान, बताया सुकेश उन्हें अपनी गर्लफ्रेंड बनाना चाहता था। फिलहाल खबरों में इतना ही, जुड़े रहें आज की खबर के साथ ताजा तरीन खबरों के लिए।